इसे कहेंगे रेडिकल तो इसका रेडिकल क्या आजएगा रेडिकल लिखकर रेडिकल लिखकर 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 रेडिकल लिखकर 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 4 plus 3 under root A इस scene में क्या होगा? जिस ये रैडिक, पर अंडर रूट वाली term ये करें हम आगे रैडिकल रैडिकल क्या आगे है? इसका अंडर रूट A रैडिकल जब रैडिकल की बात करूँ है तो क्या इसका मतलब हो? अंडर रूट वाली सारी term अंडर रूट इससे कहेंगे square root या अंडर रूट square root भी पढ़ते हैं इसको square root वाली सारी term square root के इंदर क्या है? सारी term क्या है? with square root square root वाली term with square root square root वाली term with square root क्या आजएगी? रैडिकल और रैडिकल क्या आजएगा? रैडिकल ready can't आजएगा सिरफ square root के इंदर मजूद value होगी है term जो कि क्या है इदर a थी इसी तरह 3 में क्या है 3 है under root 11 under root 11 तो under root 11 तो radical क्या आजएगा ready का ला जएगा under root 11 पूरी term और ready can't क्या आजएगा सिरफ अंदर वाली term without square root जो कि क्या होगी 11 अच्छा अब इसके आगे 4 में 8 माइनस under root 2 6 4 8 माइनस under root sorry 8 माइनस 2 under root 6 तो यह बज़ का radical क्या बढ़ रखिए उस वाल होगी इसका भी ready कर ला जाएगा radical आजएगा under root 6 बाकी इंदोरों को जदनोर कर देंगे और radical क्या आजएगा जब आजएगा बात होगी तो radical क्या है radical क्या है इसका square root लिया जा रहा है वो है सिरफ 6 as it is इसका question number 5 अब 5 में भी हमने रेडिकल और रेड तो अब 5 में क्या है 5 है अंडरूट 5 और आजएगा अंडरूट 5 तो रेडिकल क्या आाजएगा 주는 पॉर यन अ जाएगा यह उसक्ट final क्या तो प्रडिकारफ якіर हैं उसक्यार अज़ेगागा vraiment sorry ready canned ready canned backside पिस थे बंदे रादी कैंड है Radical सिरफ यह परे डर्म और रादी कैंड बूरी